गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel E R C P Sharma में स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो के माध्यम से समस्थानिक, समभारिक, समन्यूट्रॉनिक यानी कि Isotope, isobar व आइसोन्यूट्रॉन इस टॉपिक के पच्चीस वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं जो प्रीवियस ईयर Exam में पूछे गए हैं। मैं बहुत ही विस्तार से आज समझाने वाला हूँ। आज का टॉपिक समझने लायक है, आपको समझना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है Railway की Exam दृष्टि से। तो बात करें यहाँ पे पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे आ चुका है, दो परमाणुओं के समस्थानिक। अब देखो यहाँ पे समस्थानिक की बात हो रही है, मैं आपको तीनों की डेफिनेशन बताऊंगा, आप समझ जाना। सबसे बार पहले बात हो रही है समस्थानिक यानी कि Isotope. Isotope क्या होता है देखो संभव। अब जैसे आपको मैं बताऊं हाइड्रोजन से ले लेते हैं हम। अब हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, एच वन यहाँ पे जीरो आ जाएगा, एच टू ये एच वन एच ये एक एक आ जाएगा, यहाँ पे एक आ जाएगा, और यहाँ पे एच वन और एच टू आ जाएगा। यानी कि इसको तो क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं protium, protium बोलते हैं इसको, protium. ओके, इसको protium बोलते हैं। इसको बोलते हैं deuterium, जो भारी जल नहीं आता क्या, बंधक बनाने के लिए प्रयोग करते हैं, deuterium, deuterium. और इसको बोलते हैं tritium, tritium. अब आपको एक चीज़ इसमें समझ में आ रही होगी, बस इसको समझना, ये ना जो है संख्या ये समान है, एक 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 है, यानी कि इसके अंदर जो है आपका परमाणु जो है परमाणु क्रमांक ये समान है, लेकिन परमाणु जो संख्या है ये अलग अलग है, जीरो एक दो तीन। ओके, तो मैं इस हिसाब से कह सकता हूँ समस्थानिक Isotope में परमाणु क्रमांक समान होता है, लेकिन परमाणु द्रव्यमान जो होता है वो अलग अलग होता है, संख्या अलग अलग होती है। ये आपका Isotope हो गया है। अब इसी हिसाब से एक एग्जाम्पल और दे देता हूँ मैं आपको, इसको और समझ जाइए। अभी हाइड्रोजन का बताया मैंने, अब मैं आपको बताता हूँ जो आता है आपका क्लोरीन का बताता हूँ। अब क्लोरीन जो होती है उसके दो समस्थानिक होते हैं सी एल के। सी एल कितने नंबर पे आता है, सत्रह नंबर पे आता है, तो क्लोरीन सत्रह पे आता है। और एक तो होता है पैंतीस, क्लोरीन सत्रह पैंतीस, एक होता है क्लोरीन सत्रह आगे आ जाएगा सैंतीस, तो दो समस्थानिक हो गए। अब इसमें भी परमाणु क्रमांक तो समान है, जबकि परमाणु संख्या अलग अलग है। तो समझ में आ गया होगा जिसमें परमाणु क्रमांक समान होता है वह आपका समस्थानिक कहलाता है, Isotope कहलाता है। अब आप इसका आंसर दे सकते हो, परमाणु क्रमांक समान हो परंतु उनकी परमाणु संख्या भिन्न हो, तो यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। ओके, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसी तत्व के समस्थानिक के बीच अंतर किन भिन्न संख्या की उपस्थिति के कारण होता है।
उनमें जो अंतर होता है वो क्यों होता है। अब आपको पता होना चाहिए परमाणु क्रमांक समान होता है, तो परमाणु क्रमांक यदि समान है तो किसकी कमी के कारण या किसी के अलग होने के कारण। तो परमाणु क्रमांक में आप सभी को पता है एक तो प्रोटॉन होते हैं, क्या होते हैं आपके प्रोटॉन होते हैं, एक आपके इलेक्ट्रॉन होते हैं। जब ये दोनों समान रहेंगे तो अलग क्या बच गया, न्यूट्रॉन ही तो बच गया। तो न्यूट्रॉन की उपस्थिति के कारण समस्थानिक Isotope अलग अलग होते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, किसी परमाणु के नाभिक का Isotope वह नाभिक है जिसमें, अब फिर से वही क्वेश्चन आ गया, आप यदि डेफिनेशन समझे तो बता सकते हो, प्रोटॉनों की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है। अभी क्लोरीन के दो मैंने Isotope बताए हैं, अब मैं आपको कार्बन की ओर बताता हूँ। देखो सुनो, थोड़ा सा वीडियो आज बड़ा हो सकता है लेकिन समझना आज का वीडियो वेरी इंपॉर्टेंट है। हम कार्बन की बात करें तो कार्बन के तीन समस्थानिक होते हैं। सी कार्बन सी छः नंबर पे हो गया आपका, सी बारह, इसके अलावा आपका हो जाएगा सी तेरह, ओके, और एक हो जाएगा सी चौदह। अब इसके अंदर आपको दिख रहा होगा जो आपकी जो प्रोटॉनों की संख्या है वो तो समान है, लेकिन आपके न्यूट्रॉनों की संख्या इसमें तो छः आ जाएगी, इसमें अंतर कितने का है, सात का हो जाएगा, इसमें अंतर हो जाएगा आठ का। तो इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या अलग अलग हो गई। तो कार्बन के कितने समस्थानिक हो गए, तीन हो गए, क्लोरीन के दो थे, हाइड्रोजन के तीन थे, यूरेनियम के दो समस्थानिक होते हैं। आपको एक क्वेश्चन वो पूछा जा सकता है, देखो छोटा सा क्वेश्चन आता है कि सबसे ज़्यादा जो समस्थानिक होते हैं वो किसके होते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो समस्थानिक होते हैं ना वो पोलिनियम के होते हैं। किसके होते हैं, पोलिनियम। ध्यान रखना सबसे ज़्यादा समस्थानिक जो होते हैं वो पोलिनियम के होते हैं। क्वेश्चन तो पता नहीं आए कि नहीं आए, लेकिन ये आप याद रखना। अगला क्वेश्चन है, किसी तत्व के समस्थानिक किन गुणों के कारण भिन्न होते हैं। तो किन गुणों के कारण भिन्न होते हैं, तो ये न्यूट्रॉनों और प्रोटॉनों की संख्या के कारण भिन्न होते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी होती है। तो अभी जस्ट मैंने बताया है समस्थानिक हाइड्रोजन के कितने होते हैं, तीन होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है। तो अभी तो मैंने तीनों बताए थे, protium, deuterium, ट्राइटीरियम, लेकिन मैंने ट्रेंसियम थोड़ी बताया था, तो यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिकों को क्या कहते हैं। तो रेडियो समस्थानिक में कहाँ कौन सा जो है प्रयोग करेंगे, तो सबसे हल्का प्रयोग करेंगे। तो हल्का क्या आता है, ट्राइटीरियम आता है। ट्राइटीरियम क्या होता है, तो ट्राइटीरियम के लिए मैंने बताया था हाइड्रोजन एच वन और तीन, ओके, तीन नंबर पे आता है एच वन, तीन नंबर पे आता है आपका ट्राइटीरियम। deuterium का जो प्रयोग है बंधक बनाने में करते हैं, ओके। यदि आपके यहाँ पे दो आ जाए ना deuterium, जो भारी जल होता है उसका बंधक बनाने के लिए करते हैं, और ट्राइटीरियम का हाइड्रोजन का रेडियो सक्रियता में प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, आठ, ऑक्सीजन सोलह, आठ, सत्रह और अठारह को क्या कहते हैं? अब यहाँ पे बताइए। तो सीधी सी बात है, यहाँ पे क्या समान दिख रहा है आपको? प्रोटॉनों की संख्या समान दिख रही है, तो यहाँ पे समस्थानिक हो जाएगा। क्या? समस्थानिक, Isotope हो जाएगा। इस प्रकार से आपको समस्थानिक समझ में आ गया। अब क्लोरीन के दोनों समस्थानिक आ गए, क्लोरीन सत्रह पैंतीस और सत्रह सैंतीस, ये क्लोरीन के दो समस्थानिक होते हैं। तो यहाँ पे क्या है, राइट आंसर हो जाएगा बी, राइट आंसर हो जाएगा आपका, समस्थानिक राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक संख्या में समस्थानिक किसके पाए जाते हैं? अभी मैंने बताया पोलोनियम के सर्वाधिक जो है समस्थानिक होते हैं। आपको ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कितने होते हैं, तो इसके जो सर्वाधिक समस्थानिक होते हैं वो होते हैं सत्ताईस। और उस इसकी जो खोज है वो किसने की थी? तो मैडम क्यूरी ने खोज की थी। ध्यान रखना, ये जानकारी आज वाले वीडियो में मैं बता रहा हूँ, अन्यथा आपको ये जानकारी नहीं मिलेगी, आपको याद करना पड़ेगा। इतनी बेहतरीन जानकारी मैडम क्यूरी ने खोज की थी पोलोनियम। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पोलोनियम में समस्थानिक की संख्या होती है, तो पोलोनियम में समस्थानिक कितने होते हैं आप सभी को पता है, अभी मैंने जस्ट बताया सत्ताईस होते हैं, सर्वाधिक होते हैं, मैडम क्यूरी ने खोज की है। अगला क्वेश्चन है, ज्ञात करने के लिए रेडियो एक्टिव आयु अंकन किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? तो कार्बन का प्रयोग किया जाता है। कल भी मैंने बताया था जीवाश्म की खोज के लिए किसका प्रयोग करेंगे, कार्बन का करेंगे। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन को देखिए, रेडियो एक्टिव, यहाँ पे क्वेश्चन क्या दे रखा है, रेडियो एक्टिव आयु का अंकन करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे? तो इसका अंकन करने के लिए सदैव याद करेंगे यूरेनियम। यूरेनियम के दो समस्थानिक होते हैं, बानवे दो सौ पैंतीस, बानवे दो सौ अड़तीस। अगला क्वेश्चन है, परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के की स्थिति का पता लगाने के लिए किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए आपका सोडियम चौबीस का प्रयोग किया जाता है, एन ए चौबीस का प्रयोग किया जाता है रक्त के थक्के का पता लगाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, कोबाल्ट साठ का प्रयोग आमतौर पर विकिरण चिकित्सा तथा कैंसर जैसे रोगों में होता है क्योंकि ये उत्सर्जित करता है। क्या कौन से किरणें उत्सर्जित करता है कोबाल्ट साठ? तो ये उत्सर्जित करने का कार्य करता है आपका गामा किरणें। ओके, सबसे तीव्रगामी किरणें होती है गामा किरणें। अगला क्वेश्चन है, रक्त कैंसर को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किए जाने वाला रेडियो Isotope कौन सा है? तो रेडियो पूछ रहा है आपको रक्त कैंसर के लिए, रक्त कैंसर को नियंत्रित करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे? तो कोबाल्ट साठ का प्रयोग करेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। ल्यूकेमिया जो होता है उसको नियंत्रित करने के लिए किया जाने वाला जो रेडियो Isotope है वो कौन सा है? तो कोबाल्ट साठ है, कोबाल्ट साठ। अगला क्वेश्चन है, अब मिलान करके बताना है, आर्सेनियम चौहत्तर का प्रयोग कहाँ पे करते हैं, कोबाल्ट का कहाँ पे करते हैं? तो बताइए। देखिए अब यहाँ पे आपको मिलान करके बताना होगा। आर्सेनियम चौहत्तर की मैं बात करूँ तो आर्सेनियम चौहत्तर का संबंध होता है ट्यूमर से, कोबाल्ट साठ का संबंध होता है आपका कैंसर से, आयोडीन एक सौ इकतीस का संबंध होता है थायराइड ग्रंथि से, और सोडियम चौबीस का प्रयोग संबंध होता है आपका रक्त व्यातिग्राम से, रक्त के थक्के से संबंधित होता है आपका सोडियम चौबीस। उम्मीद है समझ में आ गया होगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपको समय मिलता है तो इसको याद कर लेना। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे जो है आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वैसे नाभिक जिनमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान हो परंतु प्रोटॉनों की संख्या भिन्न हो उन्हें क्या कहेंगे? तो यहाँ पे अब थोड़ी सी अलग डेफिनेशन आ गई है। न्यूट्रॉनों की समान संख्या समान हो वो तो सम न्यूट्रॉन कहलाएगा, यानी कि आइसो न्यूट्रॉन। ओके, तो सम न्यूट्रॉनिक कहलाएगा, यहाँ पे ध्यान रखना डी हो जाएगा। न्यूट्रॉनों की संख्या समान है परंतु प्रोटॉनों की संख्या क्या है इसमें भिन्न है, तो ये आइसो न्यूट्रॉन कहलाता है, सम न्यूट्रॉनिक कहलाता है। उदाहरण के लिए मैं बता दूं, देखो आपको मैं बता देता हूँ, सम न्यूट्रॉन को भी समझा देता हूँ। जैसे सी है, कार्बन सी तेरह है, ओके। इसके अलावा कार्बन नाइट्रोजन चौदह पे आ जाएगा, ये सात चौदह हो जाएगा। इसके अलावा बात करूँ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन आठ पे आती है और इसमें पंद्रह हो जाएगा। अब इनका अंतर कितना आ रहा है, इनका अंतर ही तो न्यूट्रॉनों की संख्या होती है। ओके, ये अंतर क्या होता है आप सभी को पता होगा, ये अंतर क्या होता है, न्यूट्रॉनों की संख्या होती है। अब न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी आ रही है, इसमें सात आ रही है, इसमें कितनी आ रही है सात आ रही है, इसमें कितनी आ रही है सात, तो न्यूट्रॉन समान हो गए ना, तो ये सम न्यूट्रॉनिक कहलाता है। ओके, चले अगले क्वेश्चन की तरफ। इस प्रकार आपका Isotope आइसोन्यूट्रॉनिक कंप्लीट होता है। अगला क्वेश्चन है isotone क्या होते हैं, isotone क्या होता है। अब isotone अलग चीज़ है, इसको बताइए। तो समान संख्या वाले न्यूट्रॉनों को क्या कहा जाता है, isotone कहते हैं, यानी कि सम न्यूट्रॉनों को ही isotone कहा जाता है। ओके, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सम न्यूट्रॉनिक होते हैं। सम न्यूट्रॉनिक क्या होते हैं, तो सम न्यूट्रॉनिक परमाणु क्रमांक तथा परमाणु भार दोनों भिन्न होते हैं, जबकि न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है। मैंने अभी निकाल के भी बताया, कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन का अच्छे से समझाया है। अगला क्वेश्चन है छत्तीस के आर छियासी और सैंतीस के आर सत्यासी क्या कहलाते हैं। अब इसको आपको निकाल के देखना पड़ेगा। अब आप निकाल के देख लीजिए इसको आप आराम से, अभी मैंने बताया भी है सम न्यूट्रॉनिक आएगा, कैसे आएगा तो आप इनका अंतर निकालोगे दोनों का तो समान अंतर है, चाहे निकाल के देख लेना, अंतर समान है, वीडियो बड़ा हो जाएगा। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आगे बात हो रही है सम न्यूट्रॉनिक क्या होता है। तो सम न्यूट्रॉनिक अभी मैंने निकाल के बताया कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन का, इन तीनों में न्यूट्रॉनों की संख्या समान समान आएगी, आप चाहे निकाल के देख लीजिए, साथ साथ आएगी, तो ये सम न्यूट्रॉनिक कहलाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है तीन लिथियम सात चार बेरिलियम आठ, तो ये क्या है। अब इसमें अंतर निकाल के देखिए, इसमें अंतर कितने का आ रहा है, चार का आ रहा है, तो ये भी क्या हो जाएगा, isotone यानी सम न्यूट्रॉनिक हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है पंद्रह पी इकतीस तथा चौदह सिलिकॉन तीस है ना, तो ये क्या होगा? तो इसमें भी यदि आप अंतर निकालोगे तो सम न्यूट्रॉनिक आएगा, समान न्यूट्रॉनों की संख्या समान है इन दोनों में। अगला क्वेश्चन, वे आयन जिनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है वो क्या कहलाते हैं? तो जिनमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है वह आपकी सम इलेक्ट्रॉनिक कहलाते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है आप सभी की स्क्रीन पे आ चुका है, ए एल थ्री प्लस किसके साथ सम इलेक्ट्रॉनिक है? तो इसका बताइए। तो इसका जो राइट आंसर है वो आ जाएगा आपका एफ का राइट आंसर हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सम इलेक्ट्रॉनिक आयन निरूपित करता है? कि इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान है? तो इसके अंदर आपका जो है बी राइट आंसर हो जाएगा। आप इसको निकाल के देख लीजिएगा, डी आएगा बी नहीं आएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है अठारह ए आर चालीस, उन्नीस के चालीस तथा बीस कोबाल्ट चालीस है, ये क्या है? अब इसको फिर से निकाल के देखना पड़ेगा। तो ये क्या है? अब देखो यहाँ पे मैं थोड़ा सा समझाने की बात आ गई है। समभारिक, देखो Isotope मैंने समझा दिया, isotone मैंने समझा दिया, यानी कि सम न्यूट्रॉन और सम भार जो है सम प्रोटॉन, ये मैंने आपको दोनों पढ़ा दिए हैं। Isotope और आइसो न्यूट्रॉनिक मैंने पढ़ा दिया है। अब आ रही है बात isobar की। अब ये isobar ही है, समभारिक ही है, इसका राइट आंसर समभारिक क्या होता है? तो समभारिक मैं आपको समझा देता हूँ, आप समझ लीजिए समभारिक क्या होता है। तो समभारिक में क्या होता है कि जैसे कार्बन है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है। कार्बन देखो कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन है, इसमें कार्बन छः नंबर पे आ जाएगा, नाइट्रोजन सात नंबर पे आ जाएगा, ऑक्सीजन आठ नंबर पे आ जाएगा। लेकिन इनमें जो है न्यूट्रॉनों की जो संख्या है ये चौदह चौदह ही है, यानी कि जो बाहर होता है ऊपर वाली संख्या क्या होती है, ये बाहर होती है, परमाणु भार कहते हैं इसको हम। इनको क्या बोलते हैं, परमाणु भार बोलते हैं, और इसको क्या बोलते हैं, परमाणु क्रमांक कहते हैं। तो इसमें परमाणु क्रमांक तो जो है अलग अलग है और परमाणु भार क्या है, समान है, तो ये isobar कहलाता है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हो, देखो चालीस चालीस चालीस, यानी कि परमाणु भार या आप बोल सकते हो परमाणु संख्या समान है, तो ये क्या कहलाएगा, समभारिक कहलाएगा। मैंने बहुत अच्छे से समझाने का प्रयास किया है, फिर भी यदि आपको समझा में नहीं आया हो तो मैं क्षमा चाहूँगा। ओके, मैंने Isotope, isobar और आइसोन्यूट्रॉनिक अच्छे से समझाया है, निकालना भी बता दिया है। बस एक लास्ट जानकारी मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इसका जो आंसर है निम्न में से किस उत्सर्जन में समभारिक उत्पन्न होते हैं। तो समभारिक किस में उत्पन्न होते हैं, तो ये सदैव किस में उत्पन्न होते हैं, ये आप सभी को पता होना चाहिए, बीटा कण में उत्सर्जित होते हैं समभारिक, समभारिक। ओके, जिनके अंदर क्या होता है, परमाणु संख्या है वो समान होती है, अभी मैंने बताया भी है।